ऐससलाम अलेकुम आज हम बना रहे हैं ब्रेड ब्रेड डूल बहुत अच्छी रसीपि है रमजान के लिए था है अफ्तारी वह बहुत अच्छी लगती है इसके लिए हम रैट स्लाइसिस पहले एक ब्रेड स्लाइस लेंगे उससे अच्छी तरह रोलर पिंसे दबा दबा के करेंगे और फिर से बेल कर चिप्टा कर लेंगे बिल्कुल है अब इसके सारे अजिस निकाल लेंगे काट कर दिहान रखना है कि बिल्किल फ्रेश ब्रैड हो थाकि वह अच्छी तरह से फ्लाइट हो जाए वना होगी तो लाजमी तूटेगी तूटने का खया लखने के कर लेंगे तकरीबन 12-13 पीस हैंगे श्रेड़िट चिकन लेंगे आदे पूल इसमें आधी शंबला मर्च डालेंगे थोड़ी सी क्याबिज लिए हमने स्प्रेंग अन्यान नहिया पुदीना अहरी मर्च इस सारी चिसे लिए तकरीबन एक टेबिल स्पून एक टीस्पून बलके काली मेंच डालेंगे ख्रेश करनेंगे इसको फ्रेशली ख्रेश्ट होता अच्छा है यह लिए हमने चिली सॉस बंटेबिस पून अब जह अंदार रहा है इस परसे मैसी डारे हूं आप टेबिल स्पून से कर लिजए लिए सास भी बंटेबिस पून म्योनीज लेंगे तकरीबन 4 टेब स्पून सब को ची तरह मिक्स कर लेंगे अच्छा सा बेटर बन जाएगा चिकन को आपको पहले बॉयल करना है अगरक लसन के साथ नमक और काली मिर्स में हलका सब बॉयल कर लेंगा और इसको पर चरट कर लेगा बहुत सी चीज़ों में यूज हो जाती है असानी से तो अच्छा मज़दार बनेगा यह रोल थोड़ा सा बैटर रखके तो फोल्ड करेंगे किसी पानी किसी चीज़ की जरूरत नहीं है अगर आपकी फ्रेश डेबल उटी होगी तो यह आराम से इसी तरह हो जाएगी किसी तो सारे त्यार जालें अब एक अडालिया इससे फेटा थोड़ा सा दू डार लेंगें अंडे इसना रोलॵफ रॉल किए एसे तना सारे रोल्स पना लेंगे हम अब इसे पैन में डालकर फ्राइब करेंगे हाई फ्रेम पे करना है किके बस गुल्डन ब्राउन होना है इसमें फॉरन सब चीज़ें पकी हुए ना ब्राइट को पकाने की जरूत है सिर्फ अंडा और ब्राइट क्रम्स पक जाना चाहेंगे यह ने गर्मा गरम मज़िदार अबस्टे आगने विडियते से लाइट